What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइज हम लोग आज आगे बढ़ाएंगे रेक्टिफिकेशन को। एक छोटा सा पार्ट बचा है सस्पेंस अकाउंट। आज मैं आपको सस्पेंस अकाउंट बनाना सिखा दूंगा, उसका पर्पस क्या होता है वो भी सिखा दूंगा और सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं और इस चैप्टर को करते हैं समाप्त। Let's begin. तो guys let's start with understanding the purpose of suspense account. देखो सस्पेंस अकाउंट का पर्पस क्या होता है। आपने ट्रायल बैलेंस बनाया, ठीक है। ट्रायल बैलेंस में कभी कभार एंट्रीज दोनों साइड मैच नहीं हो रही होती, तो वहां पे एक डिफरेंस आ जाता है। उस डिफरेंस को हम किस नाम से लिखते हैं? सस्पेंस अकाउंट में, राइट। तो रेक्टिफिकेशन में ना दो प्रकार के क्वेश्चंस होते हैं। दो प्रकार के क्वेश्चंस कौन से होते हैं इसके अंदर? जो आपके सस्पेंस वाले क्वेश्चंस होंगे वो दो प्रकार के क्वेश्चंस हो सकते हैं। या तो आपको बैलेंस गिवन होगा, या तो आपको बैलेंस गिवन होगा, या फिर बोलेगा बैलेंस फाइंड करने को, बैलेंस फाइंड करो, ठीक है। तो अगर आपका बैलेंस गिवन हुआ सस्पेंस अकाउंट का, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको एक सस्पेंस अकाउंट बनाना है, सही है। आपको उसके अंदर लिखा होगा कि ये बैलेंस डेबिट का है या क्रेडिट का है। डेबिट का होगा तो डेबिट में लिख देना, क्रेडिट का होगा तो क्रेडिट में लिख देना। सपोज डेबिट का है तो आपने लिख दिया टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, जो भी बैलेंस होगा यहां आ गया। उसके बाद जब आप सारी एंट्रीज को रेक्टिफाई कर दोगे ना, जब आप सारी एंट्रीज को रेक्टिफाई कर दोगे, आपने यहां लिख दी, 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 तो ये अकाउंट टैली कर जाएगा अगर सारी एंट्रीज रेक्टिफाई हो गई हैं। तो भैया ये क्या था? ये इसीलिए बैलेंस आ रहा था ना क्योंकि गलती थी। जब हमने सारी गलती ही सुधार दी, हमने सारी रेक्टिफाइड एंट्री कर दी, तो ये टैली कर जाएगा, ठीक है। तो एक सिनेरियो जो होता है कि ये टैली कर जाए। कभी-कभी इसमें फिर से बैलेंस आ जाता है, तो इसमें फिर से बैलेंस आने का मतलब है कि अभी सारी गलती नहीं सुधरी है, अभी और भी कुछ ना कुछ एरर्स हैं जो बाकी हैं। तो एक तो केस ये होता है कि बैलेंस गिवन हो, एक होता है बैलेंस गिवन नहीं हो। तो अगर बैलेंस गिवन नहीं हो तो आपको फिर से सस्पेंस अकाउंट बनाना है। सस्पेंस अकाउंट कैसे बनाते हैं? रेक्टिफाइंग एंट्रीज को पोस्ट करो, यहां पोस्ट कर दो सारी एंट्रीज। पोस्ट करने के बाद आपके पास एक बैलेंस आ जाएगा, या तो इधर आ जाएगा या फिर इधर आ जाएगा, दोनों में से कहीं भी आ सकता है। ये बैलेंस क्या होगा? ये बैलेंस वो होगा जो आपके ट्रायल बैलेंस में बच रहा होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें गिवन नहीं है ना, तो इसमें आपसे फाइंड करवाता है कि आप फाइंड करके दो। आपने फाइंड कर दिया तो भैया ये ट्रायल बैलेंस अगर मैच कर गया तो सारी गलती सुधर गई है, ट्रायल बैलेंस से मैच नहीं करा तो अभी भी कुछ ना कुछ एरर्स है। तो सस्पेंस अकाउंट दो तरीके से हो सकता है, या तो बैलेंस गिवन होगा तो आपको मैच कर जाएगा, नहीं गिवन होगा तो आपको बैलेंस सिंपली निकालना है, ठीक है। इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर एक क्वेश्चन कराता हूं। अब मैं आपको करके दिखाता हूं कि कैसे ये काम चलता है, ठीक है। देखो हमारे पास ये ट्रांजैक्शंस हैं, ठीक है, इसके अंदर हमें इन्हें रेक्टिफाई करना है और सस्पेंस अकाउंट बनाना है, राइट। अब देखो हमें अगर दिया हुआ है बैलेंस या नहीं दिया हुआ, हमें देखो इसमें कोई बैलेंस नहीं दिया हुआ सस्पेंस का, इसका मतलब ये कौन सा केस बन गया, केस नंबर टू, जहां पे बैलेंस हम फाइंड आउट करेंगे। ओके, तो चलो तीन कॉलम्स बनाते हैं, करेक्ट, इनकरेक्ट और रेक्टिफाइड। करेक्ट, इनकरेक्ट एंड रेक्टिफाइड, ठीक है। अब देखो बड़े ध्यान से देखना, देखो क्या लिखा है, 350 purchase for paid off, 350 paid for purchase of typewriter, 350 paid for purchase of typewriter. आपने एक टाइपराइटर खरीदा है साढ़े तीन सौ रुपए का, तो एंट्री बनेगी office equipment debit to cash, office equipment debit to cash account 350 350, ठीक है। अब हुआ क्या है, it was charged to office expenses account, हमने इसको ऑफिस एक्सपेंसेस में लिख दिया। ओके, ऑफिस एक्सपेंसेस में लिख दिया, तो हमने करा office expenses debit to cash account 350 350। अब आप इसको रेक्टिफाई कैसे करोगे, ठीक है। तो देखो कैश तो ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है, ये गलत डेबिट हुआ है तो इसको करना पड़ेगा क्रेडिट टू ऑफिस एक्सपेंसेस। तो डेबिट क्या होगा, ऑफिस इक्विपमेंट, तो एंट्री बनेगी office equipment debit to office expenses 350 350, ठीक है, डन है सर। नेक्स्ट पे चलते हैं, गुड्स ऑफ 660 सोल्ड टू डब्ल्यू। चलो जी, 660 के गुड्स सोल्ड टू डब्ल्यू, क्या एंट्री बनती है, एंट्री बनती है W debit to sales 660 660, goods of 660 sold to W, ये हमारा हो गया। Correctly entered in the sales book, sales book में तो सही लिखा गया है। Posted to W's account as 760। Okay, इसका मतलब ये है कि ये सेल्स तो ठीक है, डब्ल्यू में पोस्ट कर दिया 760, तो ये मिस्टेक है, राइट है जी। अब देखो डब्ल्यू डेबिट होना था 660, डब्ल्यू डेबिट हो गया 760, तो 100 रुपीज एक्स्ट्रा डेबिट हो गया। सही करने के लिए क्या करें, क्रेडिट करेंगे टू डब्ल्यू 100, डेबिट में कुछ नहीं है तो क्या आएगा, सस्पेंस।
Suspense debit to W hundred hundred. Next क्या है इसी के अंदर? इसी के अंदर लिखा है total sales of the month was overcasted by thousand. Sales overcast है थाउजेंड से, थाउजेंड से सेल्स एक्स्ट्रा लिखा गया है, तो करेक्ट में तो कुछ नहीं आता, इनकरेक्ट में कुछ नहीं आता, एक्स्ट्रा लिखा गया है थाउजेंड से सेल्स, तो सही करने के लिए रिवर्स कर दो, सेल्स क्रेडिट होता है डेबिट कर दो, sales debit to suspense thousand thousand. Low sir ये भी ठीक हो गया, sales to suspense thousand thousand हो गया। Goods worth rupees one thirty were returned by G, one thirty के गुड्स वापस करे हैं जी ने। ओके, तो एंट्री क्या बनेगी? एंट्री बनेगी sales return debit to G one thirty one thirty, सही हो गया। Sales return to G one thirty one thirty हो गया। Were entered in the sales book, लो जी एक तो आपने सेल्स बुक में लिख दिया, and posted to the credit of G, आपने इसको सेल्स बुक में लिख दिया, इसका मतलब आपने इसको लिखा टू सेल्स 130 और जी के तो क्रेडिट में ही लिखा है 130, तो इसका मतलब सेल्स रिटर्न लिखना भूल गए, सेल्स फालतू लिख दिया, जी तो सही है, तो जी से जी तो खत्म, क्योंकि posted to the credit of G लिखा था ना, तो जी से जी तो खत्म। अब देखो ये सेल्स गलत क्रेडिट हुआ है, तो आप क्या करोगे, इसको तो करोगे डेबिट, सेल्स डेबिट 130, ये ठीक हो गया। ये करना था, इसे भी करो, सेल्स रिटर्न डेबिट 130, क्रेडिट में कुछ नहीं है तो क्या लिख दोगे, टू सस्पेंस अकाउंट 260। लो जी जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, ताकि इसके अंदर गलती ना हो। ठीक हो गया, सेल्स डेबिट हो गया, सेल्स रिटर्न डेबिट हो गया, टू आपका सस्पेंस आ गया, सही है सर, सॉर्टेड है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Goods returned by C not entered in the books दो सौ, अ, बारह सौ चालीस। सी ने गुड्स रिटर्न करे हैं और हमने बुक्स में रिकॉर्ड ही नहीं करे, तो फिर से एंट्री बनेगी sales return debit to C 1240 1240, हमने एंटर ही नहीं करे तो सेम एंट्री हो जाएगी sales return debit to C 1240 1240। चलो, sales return book overcasted by 100, sales return book overcasted है 100 से, तो यहाँ कुछ नहीं, यहाँ कुछ नहीं, 100 से ओवरकास्टेड है, ज्यादा है सेल्स रिटर्न। सेल्स रिटर्न का नेचर क्या है? सेल्स रिटर्न का नेचर है डेबिट, तो क्रेडिट होगा, तो एंट्री बनेगी सस्पेंस डेबिट To sales return hundred hundred. ठीक हो गया बच्चों। तो देखो ये आपके पास सारी की सारी रेक्टिफाइड एंट्रीज बन जाती हैं। मैं एक जगह कर देता हूँ, लो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, करेक्ट इनकरेक्ट रेक्टिफाइड। क्वेश्चन देखना है तो ये आपका क्वेश्चन है, एक बार क्वेश्चन का भी स्क्रीनशॉट ले लो। ये पूरा क्वेश्चन आ गया। अब हम सस्पेंस अकाउंट बनाते हैं, ठीक है। सस्पेंस अकाउंट बनाने के लिए मैं ये हटा रहा हूं क्योंकि मैं इधर ही बना पाऊंगा। आओ जी, अब हम बनाते हैं सस्पेंस अकाउंट। देखो बैलेंस गिवन नहीं है, बैलेंस हम निकालेंगे, ठीक है। तो हम बना रहे हैं सस्पेंस अकाउंट। क्या पहली एंट्री में सस्पेंस है? Office equipment to office expenses नहीं, सस्पेंस नहीं है। क्या इसमें सस्पेंस है? यस, सस्पेंस के डेबिट में, तो टू डब्ल्यू हंड्रेड ये पोस्ट कर दिया सस्पेंस के डेबिट में, नाम लिखा जाएगा टू डब्ल्यू। यहां पे देखो सस्पेंस क्रेडिट है, तो सस्पेंस के क्रेडिट में बाय सेल्स कितना है सस्पेंस? एक हजार रुपए। एक हजार हमारे पास सस्पेंस क्रेडिट हो गया। ओके जी, उसके बाद क्या यहाँ पे सस्पेंस है? यस, क्रेडिट में है दो सौ साठ, तो बाय सेल्स एक सौ तीस, बाय सेल्स रिटर्न एक सौ तीस। ठीक हो गया सर, ये भी हो गया। क्या यहाँ पे सस्पेंस है? नो, ये हो चुका है। यहाँ पे नहीं है सस्पेंस, यहाँ पे है सस्पेंस के डेबिट में सौ, टू सेल्स रिटर्न सौ का ये हो गया। तो अब देखो टोटल कितना हो गया, एक हजार एक सौ तीस और एक सौ तीस कितना हो गया, एक हजार दो सौ साठ हो गया। एक हजार दो सौ साठ में से दो सौ हटा दो तो वन जीरो सिक्स जीरो ये आ जाएगा हमारा to difference in trial balance. ये कैसे निकाला मैंने? बैलेंस में निकाला बच्चों। ये प्लस करके ये माइनस करे तो वन जीरो सिक्स जीरो हमने लिख दिया डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस। इसका मतलब ट्रायल बैलेंस में जो डिफरेंस आ रहा होगा ना बेटा, वो ये आ रहा होगा वन जीरो सिक्स जीरो, समझे? तो इस तरीके से हम लोग सस्पेंस अकाउंट बनाते हैं। आपको कुछ भी नहीं करना, रेक्टिफाई करने के बाद बस पोस्टिंग कर देनी है एक अकाउंट में। लेजर पोस्टिंग सबको आती है, पोस्ट करो आपका काम हो जाएगा। और दो केसेस बन सकते हैं इसके अंदर, मैंने आपको पहले बताया। एक में बैलेंस गिवन होगा तो बैलेंस लिखने के बाद पोस्ट कर देना, मैच कर जाएगा। मैच ना भी करे तो फिर आप उसको बैलेंस निकाल के छोड़ सकते हो, यानी अभी रेक्टिफाई नहीं हुआ है पूरा। एक ऐसा होता है जिसमें बैलेंस गिवन ना हो, उसमें बैलेंस इधर भी आ सकता है इधर भी। जैसे हमारे वाले क्वेश्चन में डेबिट में बैलेंस आ गया, देखो आ गया ना, इसको लिख दिया डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस। तो this is how you create suspense account और रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर हो जाता है।
समाप्त। आई रियली होप आपको समझ में आया होगा। बच्चे मुझे बता रहे थे कि सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ना है, तो अगली क्लास में मैं आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट सिखाता हूँ, trading P and L balance sheet सीखेंगे और अपने सिलेबस को एंडिंग की तरफ लेके चलेंगे, right. Thank you so much guys for joining in. मिलता हूं मैं बहुत जल्द आपसे न्यू वीडियोस के साथ। Till then see ya, take care, bye bye.